इस बार सभी पक्षियों ने फैसला किया था कि वो सब अपनी अपनी फसल से कुछ हिस्सा गरीब पक्षियों को देंगे। गर्मी का मौसम था, इसलिए आजकल जंगल में गेहूं की फसल तैयार थी और एक दो दिन में कटाई होने ही वाली थी। गुड़िया के पापा, जल्दी चलें, हम धूप तेज होने से पहले पहले अपनी फसल काट लेते हैं। तेज धूप में काम मुश्किल हो जाएगा। मम्मा मम्मा, मैं भी आपकी मदद करने आपके साथ जाऊंगी।
हाँ, मेरी बेटी मुझे पानी ला ला कर पिलाएगी और हमारी काम में मदद करेगी।
इस तरह चिड़िया भी अपनी गेहूं की फसल की कटाई शुरू करती है। गुड़िया मटके में नदी से ठंडा पानी अपने मम्मा पापा के लिए लेकर आती है। कबूतर और उसकी पत्नी भी अपनी फसल की कटाई में लगे हुए थे। चाचा कबूतर जब थक जाता है तो वो एक पेड़ की ठंडी छांव में आराम करने लगता है।
लूसी, दोपहर हो गई है, थोड़ा आराम कर लो, बाकी का काम हम शाम को कर लेंगे।
ऐसे सब पक्षी अपने काम में मगन थे। उसी जंगल में कौवा और कौवी भी रहते थे। वो ज्यादा काम तो ना करते थे, मगर अब फसल तो काटना ही थी, इसलिए वो भी अपनी दरंती लिए खेत में थे। चल भी कालू, अब आई तुम्हारी बारी, मैं तो थक गई हूँ।
ऐसे कैसे मेरी बारी, अभी तो तुम गई थी, मुझे थोड़ी देर छांव में बैठ भी लेने दो।
अच्छा चलो, जब तक मैं पचास तक गिनती गिनती हूँ तुम फसल को काटो और फिर तुम पचास तक गिनना और मैं काटूंगी। फिर कालू जी दरंती लेकर गेहूं की फसल की कटाई शुरू करता है और उसकी पत्नी गोरी कौवी गिनती गिनना शुरू करती है। एक, दो, तीन, चार, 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 चार।
अब आगे भी बढ़ो या फिर चार से आगे गिनती आती ही नहीं है तुम्हें।
वो नखट्टू पति पत्नी भी जैसे तैसे अपनी फसल काट ही रहे थे।
दो तीन दिनों में सारी फसल समेट ली जाती है और दाने सारे पक्षी अपने अपने घरों में ले जाते हैं। अब बारी आ गई थी गरीब पक्षियों का हिस्सा देने की। चिड़िया भी अपनी फसल से कुछ हिस्सा एक थैले में डालती है और अपने पति से कहती है, गुड़िया के पापा, आप ये गरीबों का हिस्सा गरीब पक्षियों को दे आए। कबूतर भी अपने पत्नी से गरीब पक्षियों का हिस्सा एक थैले में लेकर घर से निकलता है। गरीब पक्षियों को हिस्सा देने का वादा तो कौवे और कौवी ने भी किया हुआ था, इसलिए गोरी कालू से कहती है, कालू जी बहुत मुश्किल से फसल काटी है, अब मेरा तो दिल नहीं कर रहा कि मैं अपनी फसल से गरीबों को दाने दूं।
गोरी, हम सब पक्षियों ने वादा किया था, इसलिए कुछ ना कुछ हिस्सा तो गरीब पक्षियों को देना ही पड़ेगा।
तो फिर तुम ये थैला ले जाओ, मैंने इस थैले में नीचे भूसा डालकर ऊपर ऊपर गेहूं के दाने डाल दिए हैं।
ये बहुत चालाकी की है तुमने, ऐसे किसी को पता भी नहीं चलेगा।
फिर कालू कौवा वो भूसा मिले दानों का थैला लेकर जंगल के सबसे गरीब पक्षी चाचा छमछम की तरफ जाता है।
चाचा जी, ये लें, ये हमने गरीबों का हिस्सा निकाल दिया है। तुम बहुत अच्छे कौवे हो जो अपनी फसल में से गरीबों को भी कुछ दिया।
फिर चाचा छमछम वो थैला लेकर चील की चक्की पर जाता है, क्योंकि उसे गेहूं का आटा जो बनवाना था।
छी छी चाचा छमछम, ये क्या किया? तुम्हारे दानों में तो सारा ही भूसा है, मेरी चक्की ही खराब कर दी तुमने।
ये सुनकर छमछम रोने लग जाता है।
कैसे पक्षी हैं, गरीबों का मजाक बनाते हैं।
और वो बहुत निराश हो जाता है। कौवा और कौवी बहुत खुश थे क्योंकि उन्होंने गरीब पक्षियों में भूसा मिले दाने बांटकर साफ दाने बचा लिए थे। पति जी जाओ, आटा खत्म हो गया है घर में, और तुम चील दीदी की चक्की से गेहूं से आटा बनवा लाओ। फिर कालू कौवा साफ दाने एक थैले में डालकर चील के पास जाता है।
चील दी, मुझे आटा बना दें, मेरे दाने बहुत साफ हैं।
मगर चील जैसे ही कालू कौवे का थैला खोलती है, उसमें तो लाखों की तादाद में सूंडियाँ थीं, क्योंकि कालू और गोरी की फसल तो पूरी की पूरी खराब हो चुकी थी।
ये देखकर कालू कौवा रोता हुआ घर जाता है।
गोरी, हम लुट गए, हमारी सारी फसल को सुंडी लग गई है, अब हम क्या खाएंगे?
ये सुनकर गोरी भी रोने लग जाती है।
कालू जी, हमने गरीब पक्षियों से धोखा किया, शायद ये हमें उसी पाप की सजा मिली है। हाँ गोरी, अगर हमने अपनी फसल से कुछ हिस्सा गरीबों को दे दिया होता तो शायद हमारे साथ ऐसा ना होता।
फिर वो पति पत्नी बैठे रोते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि अगर आप किसी की भी मदद करते हो तो हमेशा ऐसी चीज़ों से करें जो आप अपने लिए पसंद करते हो, ना कि ख़राब चीज़ें देकर किसी की गुर्बत का मजाक उड़ाएं। जंगल में मौसम बदल रहा था, मगर अभी बाहर आने में कुछ दिन बाकी थे। जंगल में उन दिनों भोजन की कमी थी, मगर मिट्ठू तोते का घर जिस पेड़ पर था उस पेड़ पर बहुत से अमरूद लगे हुए थे। मिट्ठू भी उन दिनों बहुत आलसी हो गया था। वो सुबह सुबह उठता, कुछ अमरूद खाता और फिर से सो जाता। वो तो उड़कर दूसरे पेड़ पर भी ना जाता था। चलो कालू, भोजन लेने चलें।
गोरी, तुम्हें तो पता है रात से मेरे पेट में दर्द है, मुझसे नहीं जा होगा। आज आप अकेली ही भोजन लेने चली जाओ।
तुम्हारा हर रोज कोई ना कोई नया बहाना होता है। फिर गोरी अकेली ही भोजन की खोज में निकल जाती है। रास्ते में चिड़िया और कबूतर भी उसे मिल जाते हैं। गोरी, आज कहाँ जाना है भोजन लेने?
चिड़िया, आसपास तो मैं सभी देख आई हूँ, कहीं भी भोजन नहीं है। क्यों ना आज हम तोते के पास जाएं और उससे अमरूद ले लें। हाँ हाँ, मैंने भी देखा है, मिट्ठू तोते के पेड़ पर बहुत अमरूद लगे हुए हैं।
फिर वो सब अपने दोस्त मिट्ठू तोते के पास चले जाते हैं। मिट्ठू तो अपना पेट भरकर सोया हुआ था। चिड़िया मिट्ठू को आवाज देती है, मिट्ठू भाई उठो, उठो मिट्ठू भाई, सारी नींद खराब कर दी। क्या बात है, आप सब यहाँ क्यों आए हैं?
यार मिट्ठू, हमें कहीं से भी भोजन नहीं मिल रहा, भोजन लेने दूर तक जाना पड़ता है। आज आप हमें अपने पेड़ से कुछ अमरूद दे दें।
ना जी ना, मैं तो अपने पेड़ से एक भी अमरूद आपको नहीं दूंगा।
ये पेड़ भी मेरा है और इस पर लगे अमरूद भी मेरे। मोटी चोंच वाले, इतने अमरूद खाकर मरोगे क्या तुम? क्या है जो हमें भी एक एक अमरूद दे दो तो।
मिट्ठू भाई, मिल बांट कर खाने से भोजन का स्वाद और भी बढ़ जाता है।
आप सब मुझे तंग ना करें, मुझे अकेले ही बहुत स्वाद आता है मीठे मीठे अमरूद खाने में। आप यहाँ से जा सकते हैं। याद रखना बड़ी चोंच वाले मिट्ठू, बदला जरूर लूंगी मैं तुमसे।
फिर वो सब वहाँ से चले जाते हैं और मिट्ठू तोता फिर से सो जाता है। सब पक्षी उड़ते हुए दूर तक जाते हैं और फिर उन्हें पहाड़ों के पास से कुछ दाने चावलों के मिल जाते हैं। मिल गया, हमें भी भोजन मिल ही गया।
चिड़िया, भोजन तो मिल गया, मगर वो मिट्ठू आजकल बहुत खराब हो गया है। मुझे तो अभी तक उस पर गुस्सा आ रहा है। कैसे घमंड कर रहा था अपने पेड़ पर। गोरी, आप चिंता ना करें, जो घमंड करता है उसे उसकी सजा जरूर मिलती है।
उसने हमारे साथ बुरा किया और हमें अपने घर से भगा दिया। एक ना एक दिन उसे हमारी ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। फिर वो सब पक्षी अपना अपना भोजन लेकर वहाँ से चले जाते हैं। ऐसे ही दिन गुजरते गए। मिट्ठू तो आराम से अपने पेड़ से अमरूद खाता रहा और बाकी पक्षी भोजन के लिए दूर दूर तक जाते थे। फिर एक सुबह जब मिट्ठू सोकर उठता है तो उसके पेड़ के सारे अमरूद टूटकर पेड़ से नीचे गिरे हुए थे, क्योंकि वो अमरूद बहुत ज़्यादा पककर खराब हो गए थे।
अरे, मेरे तो सारे अमरूद खराब हो गए। इससे तो अच्छा था कि मैं ये अमरूद दूसरे पक्षियों में ही बांट देता। चलो एक दो दिन तो और सुकून से गुजरेगा।
फिर मिट्ठू नीचे आकर जैसे ही एक अमरूद को खाने लगता है तो वो देखता है कि अमरूदों में तो कीड़े हैं।
छी छी, इन अमरूदों में तो कीड़े पड़ गए हैं। अब मुझे दूसरे पक्षियों के पीछे ही भोजन की खोज में जाना होगा।
ऐसा सोचकर मिट्ठू वहाँ से उड़ता है, मगर थोड़ा सा ही उड़ने के बाद मिट्ठू थक जाता है, क्योंकि वो तो कई महीनों से उड़ा ही नहीं था।
वो अमरूद खाता था और सो जाता था। इसी कारण वो बहुत आलसी हो गया था। वो गिर जाता है। दूसरे पक्षी जब अपना भोजन लेकर वापस आ रहे थे तो मिट्ठू को गिरा हुआ देखकर वहाँ आ जाते हैं। मिट्ठू, आज बड़े दिनों बाद तुम्हें घोंसले से निकले देखा है। क्या अमरूद खत्म हो गए तुम्हारे? कीड़े पड़े इस मोटी चोंच वाले के अमरूदों में। ऐसा ही है गौरी, सच में मेरे अमरूदों में तो कीड़े पड़ गए हैं। मैं भोजन ढूँढने जा रहा था कि मुझसे उड़ा ही नहीं जा रहा।
उड़ोगे भी कैसे? मुझे तो लगता है तुम उड़ना ही भूल गए हो।
मुफ़्त के अमरूद खा खा कर तुम्हारा शरीर सुस्त हो गया है। अब पता चला, चलो चिड़िया चलें। ऐसा कहते हुए गोरी और कबूतर तो वहाँ से चले जाते हैं, मगर चिड़िया मिट्ठू से कहती है, मिट्ठू ये लो, आप कुछ दाने मुझसे ले लें, क्योंकि हम आपके दोस्त हैं और आपको ऐसे हाल में नहीं देख सकते। मगर जो आपने हमारे साथ किया था वो भी याद करो।
चिड़िया, मुझे माफ़ कर दो, मैं ये भूल गया था कि ये अमरूद तो चार दिन के हैं।
फिर चिड़िया वहाँ से चली जाती है और मिट्ठू बहुत मुश्किल से उड़कर अपने घोंसले तक पहुँचता है। वो इतना ही उड़ने से बहुत थक गया था। प्यारे दोस्तों, अपनी ज़िंदगी को इतनी भी आरामदेह मत बनाओ कि समय आने पर आपसे कोई भी काम ना हो, क्योंकि फारग रहने से शरीर सुस्त हो जाता है। आपका धन्यवाद।